नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MS Jadoun YouTube channel पर। दोस्तों, सबसे पहले आपको ये बता दूं कि ये वीडियो ओनली एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। इस वीडियो का आप गलत यूज ना करें। यदि आप इस वीडियो का गलत यूज करते हैं, इस ट्रिक का गलत यूज करते हैं, तो उसकी जिम्मेदारी आपकी होगी, हमारे यूट्यूब चैनल की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
दोस्तों यदि आपने आज इस वीडियो को एंड तक देख लिया तो आपके मोबाइल के अंदर internet की speed बिल्कुल भी कम नहीं होगी और दोस्तों चार गुना speed बढ़ जाएगी आपके internet की। दोस्तों ये कैसे होगा तो मैं आज आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों बहुत शानदार ट्रिक है, बस आप वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और दोस्तों आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर सकते हैं, आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो दोस्तों आपको क्या करना होता है जिससे आपके मोबाइल के अंदर internet ki speed बढ़ जाए। दोस्तों इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता कि आपके मोबाइल के अंदर एयरटेल की सिम है या जियो की सिम है या आइडिया की सिम है या वोडाफोन की सिम है, किसी भी कंपनी की सिम होगी, आपके मोबाइल के अंदर internet ki speed चार गुना बढ़ जाएगी। तो दोस्तों इसके लिए आपको आपके मोबाइल के अंदर सेटिंग का जो ऐप है उस पर आपको क्लिक करना होता है। दोस्तों क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे आपको यहाँ पर ऊपर देखेंगे तो वाईफाई एंड internet लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे यहाँ पर सिम एंड नेटवर्क का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा सेकंड नंबर पर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जब आप यहाँ पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपको आपके मोबाइल के अंदर जो भी सिम है, जिस भी कंपनी की सिम है, वो आपको यहाँ पर दिख जाएगी। एक्चुअली मेरे मोबाइल के अंदर दोनों सिम एयरटेल कंपनी की है। तो दोस्तों आपको क्या करना होता है, यहाँ पर जिस भी सिम के अंदर आपका नेट है, यानी कि आपने जिस भी सिम के अंदर आपका नेट रिचार्ज करवा रखा है उस सिम पर क्लिक करना है। तो दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर आ, मैंने एक्चुअली यहाँ पर सेकंड सिम पर करवा रखा है, तो मैं सेकंड सिम पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना होता है, आप यहाँ पर देखेंगे आपको नीचे थर्ड नंबर पर एस एस पॉइंट नेम्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे आपको internet, M M S, I M S के ऑप्शन दिख रहे होंगे, तो आपको यहाँ पर internet के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको यहाँ पर ऑथेंटिकेशन टाइप लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर पीएपी और सीएचएपी पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों हम इस पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे आपको एपीएन प्रोटोकॉल लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको आप देखेंगे तो यदि आपके मोबाइल के अंदर आई पी वी फोर या आई पी वी सिक्स में किसी एक में क्लिक कर रखा है तो आप जो नीचे वाला ऑप्शन है I P V four, I P V six, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। एक्चुअली आपके मोबाइल में आप देखोगे तो यहाँ पर आई पी वी फोर या आई पी वी सिक्स पर क्लिक किया हुआ होगा, लेकिन आपको यहाँ पर दोनों पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों इसी तरीके से नीचे वाला A P N roaming protocol लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर भी I P V four, I P V six पर क्लिक कर देना है। एक्चुअली मैंने यहाँ पर ऑलरेडी सब कुछ किया हुआ है तो मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों इसके बाद में आपको क्या करना है, नीचे यहाँ पर देखेंगे तो वियरर आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर सारे जितने भी ऑप्शन हैं यहाँ पर सब पर क्लिक कर देना है, क्योंकि दोस्तों जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आप जिस भी क्षेत्र के अंदर जाएंगे तो वहाँ पर हर जगह पर आपके मोबाइल के अंदर internet पकड़ने लगेगा। दोस्तों किसी भी जगह आप चले जाओगे वहाँ पर आपके मोबाइल में internet पकड़ने लगेगा और speed से चलने लगेगा, चाहे आपकी सिम किसी भी कंपनी की हो। उसके बाद में आपको नीचे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों नीचे ओके पर आप क्लिक कर दीजिएगा और दोस्तों ऐसा करने के बाद में आप देखेंगे तो आपके मोबाइल के अंदर internet की speed यहाँ पर चार गुना बढ़ जाएगी।